गुम तेरे क्या है जीना जिन विवर्स ने पहली तीन गटनाव वाला वीडियो नहीं देखा है क्रिपया वो पहले वही वीडियो देखें वरना उन्हें यह वीडियो इंटरस्टिंग नहीं लगेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं भाप, CO2 और नाइट्रोजन के मिश्रण ने धर्ती के वातावरन को रच दिया था और अब धर्ती में वो सारे तत्व मौझूद थे जो जीवन की शुरुवात के लिए जरूरी थे जैसे की एक सैल वाला जीव पैक्टेरिया लेकिन धर्ती को आज के जीवन में आने के लिए ऐसे हाला चाहिए थे जहां पर जटिल जीवन पनप सके और उसके लिए धर्ती के वातावरन में एक बदलाव की जरूरत थी और वो जरूरत थी ऑक्सीजन उस समय जब सिर्फ कारबन डियक्साइड और नाइट्रोजन थी तब जीवन ने अपने आपको उस वातावरन में ढाल लिया था और फिर भहुदी अद्बुद हुआ बैक्टीरिया का एक प्राचीन रूप विक्सित हो गया और उसने सूरज के प्रकाश को ऊर्जा में बदलना शुरू कर दिया जिससे यह बैक्टीरियम एक वेस्ट प्रोड़क बनाने लगा और वो वेस्ट प्रोड़क था ऑक्सीजन हाला कि ओक्सीजन बहुती कम मात्रा में पैदा होती थी पर लंबे अर्चे के बाद अर्बो-कर्बोबैक्टीरियाज ने प्रित्वी के वातवरण को ओक्सीजन से भर दिया और ओक्सीजन से भरपूर वातवरण की ये रचना प्रित्वी को मौजूदा सुरूप देने व में ही था क्योंकि सूरज का जानलेवा रेडियेशन इन जूगों के लिए खतरनाक हो जाता जो पानी से बाहर आने की कोशिश करते हैं फिर बात में ओजोन लियर ने धर्ती को चारो ओर से ढख लिया और धर्ती को एक सुरक्षा कवच दिया और धर्ती को सूरज की अल्ट्रा वालेट क्रिणों से बचाया और तब जीवन ने समुंदर से धर्ती की ओर रुक करना शुरू कर दिया इसके अलावा धर्ती के पास एक अद्रिश्य ढाल भी है जो धर्ती को सोलर फ्लेयर से बचाती है एक बार मैंगनेट की तरह धर्ती का अपना चुम्बकिय शेत्र है जो धर्ती को सोलर फ्लेयर और गरम हवाओं से बचाता है और धर्ती पर आने से पहले ही उनका रास्ता ब पर विकास का सफर हमेशा आसान नहीं होता जीवन की कहानी मृत्यू की कहानी भी है पंद्रा करोड साल तक डाइनसौर का रास्था और फिर अचानक उनकी हुकूमत खत्म हो गई एक बड़ा एस्टरॉइड धर्ती से आठकराया यह घटना मैक्सिको के बीच के पास हुई थी इस घटना से पूरी दुनिया में तबाई मच गई इस टकराफ की वज़े से चारो ओर धूल हो गई जिसने सूरज को धक लिया और दुनिया में सरदी अचा गई पूरी दुनिया में जगे जगे आग लग गई और डाइडल वेस उठने लगी और एसिड रेन भी शुरू ह ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि चटानों में चुपी कार्बन डायकसाइड वेपोराइज हो गई बाद में पानी के साथ मिलकर उसने एसिड रेन का रूप ले लेकिन यह महाप्रले छटी भागशाली घटना थी जिसने उस धरती की रशना हुई जिस पर मानवजाती को राज क करना था डाइनसौर के खतम होने के बाद प्राणियों के एक नए समू में अपना जोर दिखाना शुरू कर दिया और ये थे मैमल्स यानी स्तंधारी जीव यह जीव चशुंदर से भी छोटे थी और आगे चलकर इनकी नए प्रजातियां विक्सित हुई और इसने हजारों तरह के स्तंधारियों का रूप ले जिसमें इंसान भी शामिल थे जिनको एक दिन इस ग्रह पर राज करना था इंसान को धर्ति पर वसे करीब दो लाक साल हो चुके हैं जिन भागशाली घटनाओं का सिलसिला हमें यहां तक ले आया ज़रूरी नहीं कि आगे वी वैसा ही कुछ हो मानवजाती की हुकूमत कब तक चले थी? क्या मानवजाती के साथ भी वैसा ही होगा जैसे डाइनसौर्स के साथ हुआ था? इनसान बाकी प्रजातियों से अलग है वो सिर्फ ऐसे ग्रह पर विक्सित हो सकता है जहां पर हालात एकडम सही हो जहां का तापमान पानी को हमेशा तरल बनाए रखे जहां का चंद्रमा ग्रहों के ओर्बिट को स्थिर रख सके और जहां का सुरक्षा कवज उसे रेडियेश आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगे अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जरूर लिखिएगा आगे भी हम आपके लिए ऐसे रोचक वीडियो लाती रहेंगे हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो हम कोईंट शेयर लाइक भी जरूर करें अगले वीडियो तक के लिए आप सभी से अलविदा धन्यवाद